नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं NMF News, आपके साथ मैं हूँ नम्रता चौधरी और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी ROHIT PANDEY। 2024 के लोकसभा चुनाव जब सिर पर थे, मतलब मेरे सिर पर या रोहित के सिर पर नहीं, जब राजनीतिक नेताओं के या राजनीतिक दलों के नेताओं के सिर पर थे, तो एक शख्स ऐसा था जो हाथ में संविधान की कॉपी लेकर घूम रहा था। क्या हुआ, समझ गए आप मैं किसकी बात कर रही हूँ? हाँ, उन्हीं की। अच्छा, फिर क्या हुआ, संविधान को लेकर तरह तरह की बातें फैलाई गई, बातें कहूँ या भ्रम कहूँ फैलाए गए, और वो सारे भ्रम झूठे साबित हुए जब नतीजे एनडीए के पक्ष में गए और उसके बाद कोई बदलाव नहीं हुआ जैसा कि भ्रम फैलाया जा रहा था। जो शख्स संविधान की कॉपी हाथ में लेकर घूम रहा था, उस शख्स ने, उसकी पार्टी ने और उसके परिवार ने कभी संविधान दिवस मनाने की क्यों नहीं सोची? संविधान दिवस 26 नवंबर को हर साल मनाया जा रहा है। मोदी सरकार ने 2015 रोहित 15 में यह फैसला लिया था।
पंद्रह पंद्रह।
उससे पहले की सरकारों ने और दिवस तो मनाए, शायद कानून दिवस भी मनाया, अभी रोहित आपको विस्तार से बताएँगे, लेकिन संविधान पे उनका ध्यान तब क्यों नहीं गया जितना अब चला गया?
हाँ, कानून।
आज इसी पर चर्चा करेंगे। रोहित,
बिल्कुल, छब्बीस नवंबर 2015 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया कि ये दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाएगा। क्यों मनाया जाएगा? बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को वो सम्मान देना देने के लिए उन्होंने ये ऐलान किया। ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लाहौर अधिवेशन में ये तय किया गया था कि ये कानून दिवस के रूप में मनाया जाएगा और लाहौर अधिवेशन के बाद लगातार कानून दिवस के रूप में 26 नवंबर मनाया जाता था। लेकिन तब की सरकारों ने भीमराव, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को सम्मान देने की नहीं सोची। हालाँकि कानून भी उनका बड़ा योगदान था, कानून दिवस जो मनाया गया क्योंकि संविधान के अनुरूप ही कानून बने। तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को सम्मान देने की सोची आकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, और ये तो नम्रता इतिहास है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की अगर सबसे बड़ी विरोधी कोई रही तो वो कांग्रेस पार्टी रही। अब ये मैं क्यों कह रहा हूं, इसको समझने के लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि इंदिरा गांधी को भारत रत्न मिल गया, जवाहरलाल नेहरू को भारत रत्न मिल गया, लेकिन बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न नहीं मिला। जब कांग्रेस सत्ता से हटी तब कहीं जाकर भीम, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न दिया गया। सेंट्रल हॉल में उनकी तस्वीर तब लगाई गई जब कांग्रेस थोड़ा कमजोर पड़ी। वो कांग्रेस जो आज बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बात करती है, वो कांग्रेस अपना प्रत्याशी उतारकर उन्हें चुनाव तक हरा चुकी है। क्या बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का यही सम्मान कांग्रेस के लिए था? ठीक है, राजनीतिक मैदान में आप चुनाव लड़ने और जीतने के लिए उतरते हैं, लेकिन जब इतनी बड़ी शख्सियत मैदान में पर्चा भर रहा हो तो मुझे लगता है कि सभी पक्षों को यह कह देना चाहिए कि बाबा साहब आपने हमें संविधान दिया, कानून दिया, आप अपनी सीट से अकेले लड़िए, हम अपने प्रत्याशी नहीं उतारेंगे।
और आप तो इतिहास की बात कर रहे हैं, आज के जमाने में जब इतना ज्यादा कंपटीशन बढ़ गया है राजनेताओं के बीच में, तब भी मैंने बहुत सारे नेताओं को देखा है कि भाई चलिए उस सीट पे हमारा वो बंदा खड़ा है, उस मायावती को हमने कई बार देखा है, वो अपने प्रतिद्वंदी।
हम्म, तब ऐसा नहीं है। निश्चित तौर पर आप ये देखिए कि अमेठी शुरुआत में जब था कि कई सालों तक अमेठी से कोई बहुत बड़ा कैंडिडेट bjp ने नहीं उतारा। रायबरेली से बहुत, जब तक आ, आ, सोनिया गांधी लड़ी, बहुत ताकतवर कैंडिडेट bjp ने नहीं उतारा। ठीक यही हुआ पिछले दो बार वाराणसी से जब प्रधानमंत्री तीन बार लड़े तो कांग्रेस ने नहीं उतारा। मैं कांग्रेस को यहां पर कहूंगा कि उन्होंने एक वो रखा कि जब अगर bjp ने किया तो हम भी ऐसा करते हैं, लेकिन क्या बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को सम्मान नहीं दिया जाना चाहिए था?
हम्म।
और अब आइए, जो rahul gandhi संविधान की प्रति लेकर, मैं कहूंगा वो लाल डायरी, वो संविधान नहीं है। उसके लिए एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें खाली बांट दिया गया, संविधान के कोरे कागज थे, ऊपर से केवल संविधान की वो लाल डायरी दिख रही थी। वहां से पोल पट्टी खुल गई कि क्या ये संविधान में बता रहे हैं। तो जिस तरीके से संविधान का अपमान कांग्रेस ने किया, संविधान के आ, बनाने वाले बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का अपमान किया, उनका सम्मान कभी करने की नहीं सोची, वो कांग्रेस अगर आज संविधान की बात करती है और कहती है कि bjp संविधान खत्म कर देगी, तो उसे देखना चाहिए कि rahul gandhi की दादी इंदिरा गांधी ने किस तरीके से संविधान में संशोधन करवा दिया, किस तरीके से संविधान की मूल भावना से खिलवाड़ किया गया, और एक बार नहीं कई बार ऐसा हुआ। और आज वो rahul gandhi कहते हैं कि संविधान बदल दिया जाएगा। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत बड़ा कदम उठाया था नम्रता, और मुझे लगता है कि कितना भी क्रिटिसाइज कर लीजिए, जब प्रधानमंत्री रिटायर होंगे नरेंद्र मोदी, तब आप जब तुलना करेंगे इंदिरा गांधी के कार्यकाल से और उनके पीछे कार्यकाल डॉक्टर मनमोहन सिंह से, आप पाएंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वो क्या छोटी-छोटी बातें की और छोटे-छोटे वो काम किए जिन पर कभी किसी का ध्यान गया ही नहीं। तो बीएनएस इतने सालों से कानून हम कौन सा पालन करते आ रहे थे, जो क्या कहते हैं अंग्रेजों ने हम पर थोप दिया था जाते वक्त, लेकिन उसे वक्त लगा और वक्त इतना लगा कि 75 साल बीत गए तब हम अपने कानूनों को थोड़ा बदल पाए। अभी मैं नहीं कह रहा हूं कि पूरी तरीके से कानून बदल गए हैं, आईपीसी को हमने वीएनएस बीएनएस कर दिया। अब बात चल रही है कि सुप्रीम कोर्ट में जो लिबास काला पहना जाता है कि उसको बदलना चाहिए क्योंकि वो भी अंग्रेजों की मानसिकता है। तो ऐसे तमाम बदलाव हुए हैं। 26 जनवरी और 15 अगस्त को ऐसी तमाम आ, काम होते थे जो कि अंग्रेजों के दिए हुए थे, उनको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी धीरे धीरे बदल रहे हैं। तो क्यों ना बदलाव आए? हम अगर आजाद हो चुके हैं तो हम अपने दिमाग से भी आजाद क्यों ना हो? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत बेहतरीन जिक्र किया था लाल किले की प्राचीर से, हमें मानसिक आजादी भी चाहिए और उस आजादी के लिए हम सबको आगे बढ़ना होगा। तो संविधान दिवस मनाना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक बड़ा कदम था और मुझे लगता है कि ठीक है, कानून दिवस कांग्रेस मनाती थी, लेकिन संविधान दिवस मनाना सीधे सीधे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को सम्मान देना है।
बिल्कुल। तो बाकी आप इस खबर को किस तरीके से देखते हैं? और rahul gandhi जो हाथ में कॉन्स्टिट्यूशन की कॉपी लेकर चल रहे थे और उसके बाद अब जिस तरीके से पूरा रोहित ने समझाया डिटेल में, आप उस पर क्या राय रखते हैं? कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा।